तो दोस्तों आज के सेशन की शुरुआत करते हैं एक जीएस के क्वेश्चन से। प्रश्न है कि आचार्य विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन की शुरुआत कहाँ से की थी? आचार्य विनोबा भावे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे लगभग हर प्रतियोगी परीक्षा में प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आचार्य विनोबा भावे पर एक बहुत ही शानदार वीडियो मैंने अपलोड किया है आपके channel only GS master class पर। अगर ये चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब कर लें। और यहाँ पर देखेंगे तो इंडियन हिस्ट्री के अंतर्गत ये आधुनिक भारत का इतिहास में विनोबा भावे पर एक पूरा कंप्लीट वीडियो है जो कि मात्र पाँच मिनट उनतालीस सेकंड का है। इसको आप देख लीजिए। विनोबा भावे से जो भी प्रश्न बनेंगे एग्जाम में वो सारे प्रश्न आप हल कर पाएंगे। एसडीजी गोल पर आधारित भी यहाँ पर वीडियो अपलोड कर दिया गया है जिससे आप सत्रह जो सतत विकास लक्ष्य हैं उनको एक बार में सुनकर याद कर सकते हैं। तो इसी प्रकार के जो वीडियोज़ हैं यहाँ पर अपलोड किए जाते हैं। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और फिलहाल ये जो प्रश्न है इसका उत्तर आप ज़रूर दीजिएगा और इसका उत्तर मैं बताऊंगा कल के वीडियो में। तो आज का पहला क्वेश्चन है, international plastic bag free day 2024 हाल ही में कब मनाया गया? तो ये एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है। International plastic bag free day 2024 हाल ही में मनाया गया था तीन जुलाई को। देखो फ्रेंड्स, जुलाई में ले एक जुलाई से लेकर दस जुलाई के बीच में जितने भी इंपॉर्टेंट डेज बढ़ते हैं सारे डेज मैं आपको प्रतिदिन रिवाइज करवा रहा हूँ। तो यहाँ पर हम बात करते हैं, एक जुलाई को मनाया गया था national doctors day, national chartered accountant day, राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस। दो जुलाई को विश्व खेल पत्रकार दिवस, वर्ल्ड यूएफओ डे। तीन जुलाई को मनाया गया था इंटरनेशनल प्लास्टिक बैग फ्री दिवस। तो ये दिवस मनाया गया था तीन जुलाई को, जो कि आपके प्रश्न में है और इसका उत्तर है तीन जुलाई, ऑप्शन सी। छः जुलाई को होगा वर्ल्ड जूनोसिस डे और दस जुलाई को होगा राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस। तो बार बार हम रिवीजन करेंगे ताकि ये सारे दिवस आपको बिल्कुल रट जाएं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्मृति विश्वास का निधन हो गया है, वो एक जानी मानी क्या थी? तो फ्रेंड्स, ये एक जानी मानी अभिनेत्री थी और हाल ही में सौ वर्ष की अवस्था में इनका निधन हुआ है। आप देख सकते हैं कि अपने युवा काल में इनकी तस्वीर और अब तो है ना, काल को नहीं किसी की लाज। कई हिंदी, मराठी और बंगाली फिल्मों में काम करने वाली अभिनेत्री स्मृति विश्वास का सौ वर्ष की अवस्था में मुंबई में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, july 2024 में प्रधानमंत्री मोदी ने किन दो देशों की आधिकारिक यात्रा पूरी की? तो फ्रेंड्स, july 2024 में प्रधानमंत्री मोदी ने दो देशों की यात्रा की है। ये हैं आपके रूस और ऑस्ट्रिया। ठीक है, तो पीएम मोदी आठ से दस जुलाई तक रूस व ऑस्ट्रिया की आधिकारिक यात्रा पर रहे। पीएम मोदी ने आठ नौ जुलाई को बाईसवें भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया और बीते 41 सालों के बाद किसी भारतीय प्रधानमंत्री की यह ऑस्ट्रिया की पहली यात्रा है। प्रधानमंत्री मोदी की तो पहली है ही है, लेकिन 41 साल के बाद किसी प्रधानमंत्री ने ऑस्ट्रिया की यात्रा की है। ऑस्ट्रिया के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है अलेक्जेंडर वान डेर बेलन और चांसलर हैं कार्ल नेहमर। आगे बढ़ते हैं। देखो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क करना। सिगलोसिस या सिंगेला संक्रमण में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? अब ये प्रश्न यहाँ पर आया क्यों, आगे आपको पता चल जाएगा। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सिगलोसिस या सिंगेला संक्रमण में शरीर का जो अंग प्रभावित होता है वो होती है आंत। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। नई दिल्ली स्थित राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी कि ICMR, Indian Council of Medical Research ने ये जानकारी दी है कि सिंगेला बैक्टीरिया से लड़ने वाला टीका, स्वदेशी टीका खोज लिया गया है और इसे ओरल सस्पेंशन यानी कि मुंह में ड्रॉप के रूप में दिया जाएगा। तो आईसीएमआर के जो कोलकाता स्थित राष्ट्रीय जीवाणु संक्रमण अनुसंधान संस्थान है, तो राष्ट्रीय जीवाणु संक्रमण अनुसंधान संस्थान ने इस टीके को विकसित किया है। दुनिया में पहली बार अठारह सौ छियानवे में जापान के माइक्रोबायोलॉजिस्ट कियोशी सिगा ने इस बैक्टीरिया को पहचाना था। यह रोटा वायरस के बाद दूसरा पाँच वर्ष से कम बच्चों में मृत्यु का सबसे बड़ा कारण है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र एवं कृषि संगठन यानी कि एफएओ और OECD की संयुक्त रिपोर्ट में दुनिया भर में भोजन के कितने हिस्से को बर्बाद करने की बात कही गई। देखो फ्रेंड्स, अगर आप अपने घरों में भी देखेंगे तो कई बार ऐसा होता होगा कि जब आप फल और सब्जियां लाते हैं तो वो ख़राब हो जाती हैं, और अगर देखा जाए तो ये फल और सब्जियां जो ख़राब होती हैं इनसे ग्रीन हाउस गैसेस निकलती हैं। अगर इन फल और सब्जियों को बर्बाद होने से रोका जाए तो पहली बात तो ये है कि दुनिया की जो आबादी है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा जो कि अब भी भूखा है उसका पेट भरा जा सकता है। दूसरी बात, जो ग्रीन हाउस गैसें हैं उनके उत्सर्जन में कम से कम चार प्रतिशत की कमी लाई जा सकती है। फिलहाल आप ये मान के चलिए कि दुनिया भर में भोजन का जो एक तिहाई हिस्सा है वो बर्बाद होता है, ठीक है, पैदा तो होता है लेकिन बर्बाद होता है। और वहीं पर विडंबना है कि बहुत सारे लोग भूखे हैं। ये भी कहा गया है कि 2030 तक 60 करोड़ लोगों को भोजन ही नहीं मिलेगा। ऐसी स्थिति में भोजन को बर्बाद करना यही एक कहाँ की समझदारी है। फिलहाल आप लोग ध्यान दीजिएगा क्योंकि एक एक ग्यारह होते हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में SCO का दसवां पूर्ण सदस्य देश कौन सा बना है? आपको पता है ना कि 2024 में SCO का जो शिखर सम्मेलन हुआ है ये कहाँ पर हुआ है? अस्ताना, उज्बेकिस्तान में। और इसी सम्मेलन में जो 10वां पूर्ण सदस्य बन गया है वो बना है बेलारूस। नौवां बना था ईरान, आपको याद होगा, और 10वां बन गया है बेलारूस, याद रखिएगा। तो शंघाई सहयोग संगठन की 2024 की बैठक अस्ताना कजाकिस्तान में आयोजित की गई 3 और 4 जुलाई को। इस बार प्रधानमंत्री मोदी ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया है, बल्कि उनकी जगह विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पार्टिसिपेट किया। SCO ने, ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, यहीं से प्रश्न बनेगा पक्का। SCO ने 2024-25 के लिए SCO की पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में चाइना के किंगदाओ शहर को चुना है। ये बिल्कुल जहन में रहना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल भूलना मत इसको। और SCO की जो अगली बैठक होगी कहाँ पर होगी? तो चीन में होगी। कब होगी? 2025 में। हाल ही में लोकपथ मोबाइल ऐप को किस राज्य ने जारी किया है? मतलब ये कहा जा रहा है कि इस मोबाइल ऐप में अगर सड़कें खराब हैं तो फटाफट उसकी फ़ोटो खींचिए, डालिए और 7 दिनों में एक्शन लिया जाएगा। तो ये जो आपका ऐप है लोकपथ मोबाइल ऐप, इसे डेवलप किया है किसने? तो फ्रेंड्स इसे डेवलप किया गया है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? जी हाँ, मोहन यादव जी हैं। हाल ही में किसने हेल्थ साथी योजना की शुरुआत की है? हेल्थ साथी योजना, तो फ्रेंड्स इसकी शुरुआत की गई है पेटीएम के द्वारा। ऑप्शन ए करेक्ट है। हेल्थ साथी योजना शुरू किया है पेटीएम ने। हाल ही में किसे पहले के सरस्वती अम्मा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये पहली बार है, ठीक है, तो पहले के सरस्वती अम्मा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है किसको? तो पी गीता को। के सरस्वती अम्मा पुरस्कार पी गीता को दिया गया। ऑप्शन सी सही है। पी गीता कौन है? लेखिका हैं, आलोचक हैं और नारीवादी लेखिका हैं। कौन देता है इसे? इसे केरल की ओर से विंग्स के द्वारा प्रदान किया जाता है। और जो पी गीता जी की किताब है उसका नाम क्या है? आन ठचुकल। आन ठचुकल। आज का अंतिम प्रश्न है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने यूपीएससी उम्मीदवारों की सहायता के लिए कौन सा पोर्टल शुरू किया है? इसका नाम है निर्माण। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। तो फ्रेंड्स ये सेशन अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और अगर आप कुछ लगाना चाहते हैं तो आप आइए हमारी website study with Gyan Prakash dot com पर। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.